नमस्कार, Capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। Uttar Pradesh सरकार ने बेटियों के हक के लिए बड़ा फैसला लिया है। महिलाओं को समाज में समान दर्जा दिलाने और उनका मान समाज में बढ़ाने के लिए योगी सरकार ने ये अहम घोषणा की है, जिसके तहत मृतक आश्रित कोटे यानी कि अनुकंपा के आधार पर विवाहित बेटियां भी सरकारी नौकरी की हकदार होंगी। यानी मृतक के आश्रित कोटे से अब विवाहित बेटियों को भी सरकारी नौकरी मिल पाएगी। देखिए रिपोर्ट। Uttar Pradesh की Yogi Adityanath सरकार ने प्रदेश की बेटियों के लिए बड़ी घोषणा की है, जिसके तहत मृतक आश्रित कोटे यानी अनुकंपा के आधार पर विवाहित बेटियां भी सरकारी नौकरी की हकदार होंगी। CM Yogi Adityanath ने बुधवार को कैबिनेट बाय सर्कुलेशन वाले इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। प्रदेश के सरकारी विभागों में अब अनुकंपा के आधार पर विवाहित बेटियों को नौकरी मिलने का रास्ता साफ हो गया है। प्रदेश में अभी तक मृतक आश्रित कोटे पर अनुकंपी के आधार पर बेटे, विवाहित बेटे और अविवाहित बेटियों को नौकरी देने की व्यवस्था थी। विवाहित पुत्रियों के लिए व्यवस्था न होने पर इनको मृतक आश्रित कोटे पर अनुकंपा के आधार पर नौकरियां नहीं मिल पा रही थी। कुछ मामलों में तो इकलौती विवाहित बेटी होने के चलते परिवारों को परेशानियों का सामना करना पड़ जाता था। पहले प्रदेश में मृतक आश्रित कोटे के तहत अनुकंपा के आधार पर विवाहित या अविवाहित बेटों के अलावा अविवाहित बेटियों को नौकरी देने की व्यवस्था थी। इस वजह से कई परिवारों को मुश्किलें झेलनी पड़ती थी। ऐसे कई मामले कोर्ट पहुंचे और विवाहित बेटियों को भी नौकरी देने की मांग की गई। इस मामले पर संज्ञान लेते हुए CM Yogi Adityanath ने पुरानी व्यवस्था में संशोधन कर दिया और अब विवाहित बेटियों को भी नौकरियां मिल सकेंगी। बुधवार को Yogi Adityanath की अध्यक्षता में हुई मंत्री परिषद की बैठक में कई और बड़े फैसले किए गए। बैठक में पुरानी व्यवस्था में संशोधन करने पर सहमति बनी कि कुटुंब की परिभाषा में विवाहित पुत्रियों को भी जोड़ दिया जाए। इसके आधार पर कार्मिक विभाग ने Uttar Pradesh सेवा काल में मृत सरकारी कर्मचारियों के आश्रितों की भर्ती नियमावली 2021 को कैबिनेट मंजूरी के लिए भेजा था। बीजेपी सरकार महिलाओं के हकों में अक्सर काम करती आई है, महिला सशक्तिकरण पर जोर देती रही है। वहीं योगी सरकार महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कई तरह की योजनाएं भी लेकर आई है। यूपी में ज्यादा से ज्यादा महिलाओं को रोजगार से जोड़ा जा रहा है, जिससे महिलाओं का स्तर भी उतना ही बढ़ सके जितना पुरुषों का है। महिलाओं के लिए महिला सामर्थ्य योजना को भी लाया गया है, जिससे महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा रोजगार से जोड़ा जा सके। वहीं महिलाओं को बराबरी का हक दिलाने के लिए बेटियों के लिए आज ये अहम घोषणा भी की गई है। कैपिटल टीवी में फिलहाल के लिए बस इतना ही। Uttar Pradesh की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।